पार्ट थ्री के स्टार्टिंग में ली जो है चेंग को वो ले करके जाती है लंच वंच करने के लिए और वहाँ पे अपने लिए तो पूरा टेबल भर के खाना मंगाती है और बेचारी के लिए सिंपल सा खिचड़ी मंगाती है। ओ गॉड, बेचारे का फेस देखना चाहिए, उसके सामने वो टेस्टी टेस्टी फ़ूड खाई जा रही थी और वो उसे बस देखा जा रहा था, लेकिन कुछ कर भी नहीं सकता था। इतना भोला भाला शकल बनाया था ना बेचारे पे तरस आ रहा था। खैर, जैसे ही वो लोग लंच स्टार्ट करते हैं तभी तभी ली जो है वेई को देखती है और वो उसे देख करके टेबल के नीचे छुप जाती है कि कहीं वो उसे देख ना ले। वो चेंग को भी टेबल के नीचे खींच लेती है। अब वो उसे पूछता है क्या हुआ, तो कुछ कुछ इधर उधर का बहाना बना करके पहले तो उसे वहाँ से भेजती है, फिर दोनों के फ़ोन में से दोनों का सिम चेंज करती है और तभी वहाँ पे वही आ जाता है उसी टेबल पर बैठने के लिए और जैसे तैसे करके इधर उधर से साइड से वहाँ से बच करके निकल जाती है। इधर जब वो गैंगस्टर था वो उस हैकर की हेल्प से उस होटल में एंटर करता है और जा रहा होता है चेंग के रूम में उस पर अटैक करने के लिए। ली अपने रूम में जाती है, दस मिनट का टाइमर सेट करके जल्दी जल्दी सब कुछ पैक कर रही होती है ताकि वो यहाँ से निकल सके। सबसे पहले तो वो चेंग के मैनेजर को मैसेज करती है कि इस रूम में दस मिनट बाद आकर के मुझसे मिलने के लिए, और चेंग का मैसेज देख करके उसके नंबर से तो उसका मैनेजर पूरा खुश हो जाता है कि चलो फाइनली वो ठीक है कम से कम। ली यहाँ से खिसकने के लिए सारा पैकिंग कर ही रही होती है कि वहाँ पे वे ही जाता है। वे ज़बरदस्ती उसके रूम में इंटर करता है और बोलता है मुझे भी तो दिखाओ ज़रा, कौन से तुम अपने बॉयफ्रेंड को कल रात छुपा करके रखी थी। अब वहाँ पर तो कोई था नहीं, तो ली पूरा चौड़ में बोलती है अरे ऐसा कुछ नहीं है, मैंने तो मसाज इंस्ट्रक्टर बुलाया था और तुम यहाँ पर हो, कहीं तुम्हारी प्लेन निकल ना जाए। वो उसके प्लेन को और पहले वाले बुक टिकट में बुकिंग करा दी होती है। अब वो वहाँ से जाता है बेचारा और उसके जाते ही ये जो गैंगस्टर होता है वो एक वेटर का ड्रेस चेंज करके उस रूम में आने वाला होता है। ली जल्दी जल्दी पैकिंग कर रही होती है तो फिर गेट कोई खोलने का कोशिश करता है, उसे डाउट होता है तो वो जल्दी से एक पर्दे के पीछे जा कर के छुप जाती है। और इधर चेंग पूरा मस्ती में फूड लेकर के अपने रूम की तरफ वापस जा रहा था तो उसे होटल का मैनेजर मिलता है। वो उससे कहता है बात बात करने के बाद कि आपने रूम क्यों चेंज करा, हमसे कोई गलती हो गई क्या? अब चेंग को तो पता ही नहीं था, उसे डाउट होता है कि इसका मतलब कि वो पहले उसके साथ नहीं रह रहा था, तो उसे ज़्यादा कुछ बोलता नहीं है, वहाँ से चले जाता है। इधर जो गैंगस्टर होता है वो रूम में इंटर करता है, वो सब जगह चेंग को ढूंढ रहा था लेकिन उसे कोई नहीं मिलता है। लेकिन उसे ड्रॉर में एक पेन ड्राइव मिलता है और पेन ड्राइव उसे सस्पिशियस लगता है तो वो पेन ड्राइव रख लेता है। तभी वहाँ पे चेंग का मैनेजर आने लगता है और उसे वहाँ देख लेता है। वो जल्दी जल्दी वहाँ से निकलता है, उसका मैनेजर भी उसके पीछे जाता है लेकिन वो उसे पकड़ नहीं पाता है। अब इन दोनों के निकलने के बाद ली जो है पर्दे से बाहर निकलती है और वो समझ जाती है कि कोई अभी भी चेंग पर अटैक करने का कोशिश कर रहा है। अब वो थी अच्छी इंसान तो वो चेंग को ऐसे सिचुएशन में तो छोड़ नहीं सकती थी क्योंकि बेचारे के पास वैसे भी उसका मेमोरीज था नहीं, तो वो डिसाइड करती है कि वो चेंग को छोड़ेगी नहीं, वो उसे लेकर के जाएगी यहाँ से। थोड़ी देर बाद चेंग कमरे में आता है, उसे डाउट था तो वो उससे पूछता है कि तुमने मुझसे झूठ बोला है ना, हम लोग पहले साथ नहीं रहते थे ना।
तो कुछ देर सोचने के बाद ली अपना थोड़ा सा शैतानी वाला दिमाग लगाती है और फिर से रोने धोने वाला ड्रामा करके उसे इमोशनली करती है। हाँ हम लोग यहाँ पर आए थे लेकिन तुम हमेशा की तरह गुस्सा गए और मुझसे ब्रेकअप करने लगे, इसीलिए तुम अलग रूम में रह रहे थे, तुम बहुत बुरे हो। ये सब करके वो उससे ही गिल्टी फील करा रही थी। बेचारा चेंग एक बार फिर से उसके बातों में आ जाता है और उसे पूरा सॉरी सॉरी बोलने लगता है। वही जब अपने शहर पहुंचता है तब वहाँ पे उसे रिसीव करने के लिए जिंग आए हुई थी। जिंग जो है वो वही कहीं कंपनी में काम करती थी और वो उसे ज़बरदस्ती लेकर के ऑफिस पार्टी में जाती है, क्योंकि उसने अब तक जो रायता फैलाया था ना, अब उसे संभालने का टाइम आ गया था। ली और चेंग दोनों एयरपोर्ट पे जाते हैं घर के लिए निकलने के लिए। वहाँ पर बहुत सारा शॉपिंग करती है ली। अब बेचारे चेंग को देती जा रही थी सारा सामान उठाने के लिए, वो बेचारा चुपचाप से अच्छे बॉयफ्रेंड की तरह सामान उठाया जा रहा था। अभी उनके बोर्डिंग का टाइम हो ही रहा था कि वहाँ पर ली जो है वो चेंग के मैनेजर को देख लेती है और वो उसे ढकने का कोशिश करने लगती है। और चेंग को ये गलतफहमी होती है कि बगल में जो कपल किस कर रहे हैं उसे भी वही करना है, लेकिन इतने सामान की वजह से वो नहीं कर पा रही है। तो सब सामान अच्छे से उतार करके प्यार से वो उसे जा करके किस करता है। ली बेचारी तो शॉक्ड ही हो जाती है, वो उसे धक्का देती है और बोलती है कि क्या कर रहे हो ये। चेंग कहता है तुम्हें वही तो चाहिए था ना। ली कहती है अरे नहीं यार तुम भी ढक्कन हो। नेक्स्ट सीन में वो गैंगस्टर अभी भी चेंग को ढूंढ रहा था। उसका जो हैकर था वो उसे कॉल करके धमकी देता है कि देखो यार मैंने तुम्हारे ऑनर को ना जो फेक फ़ोटोज़ हैं चेंग के एक्सीडेंट के वो भेज दिए हैं और वो उन्होंने तुम्हें पूरा पैसा तुम्हारा दे दिया है, तो शांति से तुम मेरा हिस्सा दे दो वरना फिर मैं सब जगह तुम्हारे बारे में बता दूंगा। अब वो गैंगस्टर तो बुरी तरीके से फंस गया बेचारा। ली जो है अपने भाई को कॉल करती है, ये इसका अपना भाई नहीं है, उसे कॉल करती है और बोलती है कि देख यार एक घर का सेटअप करो, बिल्कुल नॉर्मल घर लगना चाहिए और लगे कि हाँ वहाँ पर काफ़ी टाइम से लोग रह रहे हैं और कुछ मेन लोगों के भी कपड़े और सामान वगैरह वहाँ पर रख देना। फिलहाल ज़्यादा कुछ वो पूछता नहीं है, अच्छे भाई की तरह अपने काम पे लग जाता है। जिंग ज़बरदस्ती वेई को पार्टी में लेकर के जाती है। वहाँ पे एकदम वो लोग वेल बिहेव कर रहे थे, लेकिन वेई जो है उसे उल्लू बना करके वहाँ से खिसकने लगता है। अब जिंग उसे इतनी आसानी से तो छोड़ने वाली थी नहीं, वो उसे पकड़ लेती है और ज़बरदस्ती उस पर्सन के पास लेकर के जाती है जो कि कुछ टाइम बाद इनके कंपनी में ऑडिट करने के लिए आने वाले हैं और इस वजह से प्रॉब्लम हो जाती है। वो उसे कहते हैं कि एक बार फिर से आप अपना डिसीजन सोच लीजिए, ये लोग कहीं ना कहीं ली से भी कनेक्टेड थे, आगे क्या कनेक्शन है वो मैं आपको आगे स्टोरी में बताऊंगी। इधर माँ हो अपनी पार्टनर मई को जब वो फोटोज़ दिखाता है चेंग के एक्सीडेंट का तो वो बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाती है कि तुम इतना कैसे गिर सकते हो यार, किसी को मार देना सॉल्यूशन नहीं है। एक्चुअल में वो चेंग को पसंद करती थी लेकिन चेंग उसे पसंद नहीं करता था और इसी चीज़ का गुस्सा था माँ हो में, वो जानबूझ करके उसके साथ बदतमीज़ी करने लगता है। मैं उसे खींच करके थप्पड़ लगाती है और बोलती है कि अगर चेंग मर भी गया होगा ना तब भी तुम उसकी जगह कभी नहीं ले सकते हो। वो गुस्सा गुस्सा करके वहाँ से चली जाती है। माँ को गुस्सा और ज़्यादा बढ़ जाता है। अगली मॉर्निंग ली जो है चेंग को लेकर के उसी घर के पास आती है जो कि उसके भाई ने पूरा सेटअप किया था। अंदर से बिल्कुल नेचुरल लग रहा था कि हाँ दो कपल वहाँ पे पहले से रहते थे और इसके फ़ोटोशॉप किए हुए सारे फ़ोटोज़ भी वहाँ पर रखे हुए थे। अब चेंग सब कुछ देख रहा था, सोचने समझने की कोशिश कर रहा था। ली को तो लग रहा था कि यार कहीं से डाउट मत हो जाए, लेकिन चेंग बोलता है कि नहीं, बिल्कुल वैसा ही घर है, मुझे भी थोड़ा थोड़ा मेमोरीज याद आ रहा है। इधर उधर घूमने के बाद वो लोग डिसाइड करते हैं कि क्या खाना बनाया जाए, लेकिन फ्रिज में कुछ ऐसा था नहीं, सब कुछ एक्सपायर था। सामान देखने के चक्कर में दोनों कुछ ज़्यादा ही करीब आ जाते हैं। ली बेचारी अनकंफर्टेबल हो जाती है। लेकिन फिर वो लोग जल्दी ही डिसाइड करते हैं कि एक रेस्टोरेंट में चलते हैं खाने के लिए, खाना वाना ना बन पाएगा। पिछली रात जो ली का भाई था वो तो पार्टी में आया नहीं, तो उसके डैड लोग जो कि यही पर्सन है जो कि ली की कंपनी पर ऑडिट करने के लिए आने वाले हैं, वो लोग उसे पकड़ लेते हैं कि तुम आए क्यों नहीं। वो बहाना बनाने लगता है, लेकिन उसके पास उसका बड़ा भाई चेंग का फाइल देख लेता है। अब वो लोग बैठ के डिस्कस करने लगते हैं कि आखिर ये तुम्हारे पास क्या कर रहा है। तो फिर उसका भाई बताता है कि ली ने मुझे बोला था कि इस बंदे के से रिलेटेड कुछ कुछ चीज़ें घर में रखवाने के लिए, मुझे भी ज़्यादा कुछ नहीं पता है। अब उन लोगों को लग रहा होता है कि आखिर वो लोग चेंग के साथ कर क्या रहे हैं। इधर ली जो है चेंग को एक रेस्टोरेंट में लेकर के जाती है जो कि उसका सेटअप ही था। वहाँ पर सब उसके जान पहचान वाले था, बिल्कुल नॉर्मल बिहेव कर रहे थे। वहाँ पर एक बोर्ड लगा हुआ था जहाँ पर बहुत सारे कपल्स के फ़ोटोज़ थे, जो भी आते थे फ़ोटो क्लिक करा करके वहाँ पे पेस्ट करते थे, लेकिन वहाँ पे चेंग को अपनी फ़ोटो नहीं दिखती है। तो जो ली होती है वो उस कुक को बुलाती है और पूछती है रीज़न, तो वो कहता है ओ मैंने क्लीन किया था ना इसीलिए हट गया, तुम लोग फिर से फ़ोटोज़ क्लिक करा लो। तो वो लोग फिर से कपल वाले फ़ोटो क्लिक करा के वहाँ पर पेस्ट करते हैं, उनकी एक मेमोरी तो बन गई। अगले दिन चेंग का मैनेजर किसी काम से ऑफिस में जाता है तो वो वहाँ पर मेई से मिलता है और मेई अपना दिमाग लगा करके उसके मैनेजर से चेंग के बारे में जानना चाह रही थी कि वो ठीक है या नहीं, सच में उसका डेथ हो गया, लेकिन उसका मैनेजर वहाँ का मैटर संभाल लेता है और कुछ भी नहीं बताता है। खाना वाना खाने के बाद ली जो है चेंग को शॉपिंग कराने के लिए लेकर के जाती है, लेकिन वहाँ पर उसे अपने स्कूल टाइम की एक टीचर दिख जाती है और वो लोग उसे छुप करके भागने लगते हैं। भागते भागते एक स्टोर रूम में दोनों जाकर के छुप जाते हैं। चेंग पूछता है कि तुम उस लेडी से भाग क्यों रही हो? ली बोलती है कि एक्चुअली वो टीचर है ना, उसे मेरे बारे में बहुत सारी ऐसी बातें पता है जो कि मैं नहीं चाहती हूँ कि कोई जाने। चेंग कहता है तब तो मुझे ज़रूर जाना चाहिए, बचपन की बहुत सारी बातें जो तुमने मुझे बताई होंगी मुझे याद नहीं है ना, इसलिए। अचानक से चेंग के सर पे कुछ गिरता है और उसे फ्लैशबैक में कुछ कुछ मेमोरी याद आने लगती है कि वो ली के साथ कितना बुरा बिहेव करता था। थोड़ी देर बाद वो लोग वहाँ से निकलते हैं। ली को तो लगता है कि वो टीचर चली गई होगी, लेकिन वो गई नहीं थी, वो वापस आती है। वो ली से पूछती है ये तुम्हारा बॉयफ्रेंड है? ली तो ना ना कह रही थी, लेकिन चेंग कॉन्फिडेंटली कहता है कि ये मेरी फियांसे है। वो काफ़ी खुश हो जाती है। वो दोनों को काउंटर पर लेकर के जाती है कपल वाला चॉकलेट दिलाने के लिए, और कपल वाला चॉकलेट लेने के लिए इन दोनों को कपल की तरह बिहेव करना पड़ता है। शकल तो देखो बेचारी ली का। इतने सारे अप्स एंड डाउन्स के बाद फाइनली दोनों नॉर्मल वॉक कर रहे थे, एक दूसरे से बात कर रहे थे, एक दूसरे को जानने का कोशिश कर रहे थे। अपने बचपन टाइम को याद करके ली झूला वूला झूल रही थी। चेंग उसके साथ फ़िलहाल काफ़ी खुश था। अभी तक तो सब कुछ अच्छा ही चल रहा था, लेकिन जल्दी ही कांड होगा उनके लाइफ में। तो यही सारा कांड जानने के लिए मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट पार्ट में।